सरकस की वर्तमान में क्या दिशा और दशा है आईए इसको जानने का एक प्रियास करते हैं कि सरकस वर्तमान में इस इंडस्टी का क्या हाथ है इसको जिंदा रखना हम लोगों का में मक्सद है इस कले से जुडा हुआ हम लोगों का एक एक सरकस में सो डोड़ सो लोगों का परिवार है उनका पेट चल रहा है उनको अपना रोज़गारी चलाने के इसके इलावा कहीं और ना कोई नवकरी मिलेगा ना कोई चैंस है तो इन लोग का रोड़ी भी चलना जरूरी है और इसकला को भी जिंदा रखना जरूरी है और जगा जाओ जमीन मिलना है मुश्किल अब जमीन ग्राउंड अगरा मिल गया तो में ग्राउंड मिलेगा नहीं कई आउट में मिलेगा तो सरक्ष में पब्लिक इतना दूर जाना नहीं चाहता है ऐसे कई कष्ट है जिससे तोड़ा सा प्रशासन अगर खोशिश करेंगे और जगा सरक्ष के लिए बढ़िया ग्राउंड और ऐलट्वेंट दिया जाए और हाटिस तो अगरा जो एक से एक खला अपना है उन्सों जिन्दा रखें पब्लिक के साथ हम लोग भी कोपरेट करके छिलें यह सब तो होना चाहिए यह सब ज्यादा अमलों का साथ में कंपूरिशन है कि कुछ कुछ प्रब्लम्स नहीं वाकि तो सब खलगा है करना दुछ करना नेशन है सब्सक्राइब बच्भाप पर जिना तो सरकार अम लोग के लिए कुछ पर्टा था एक है जो स्टेट जो है करला कर दो का वहाएं का सिर्फ जो है अदमी लोग को पेंजन दिया जाता है और बागे तो इदर यूपी विहार इदर का कोई सरकार अभी तक तो कुछ नहीं कर रहा हम लों के लिए खाली कुर्सियां मरनासन जानवर अब ना तो वैसे दर्शक हैं ना ही इस कला संस्क्रती और इस आर्ट को उस प्रकार का पुरुसकार पैसा और प्यार मिल रहा है कला कार जिसने पूरा जीवन इस पर समर्पित किया अब ये सवाल पूछता है कि अब जाएं तो कहां जाएं तो आज आवशक्ता इस बात की है कि ये जो हमारी संस्क्रती कला और परमपरा का सुन्दर मिश्ण है इसको किस प्रकार से सहच के बचा करके रखा जाएं गुजरात और केरला में कुछ प्रयास हुए हैं लेकिन वो पर्याब तो नहीं है अच्चन खेट का विशह है कि इस सुन्दर कला संस्क्रती और परमपरा को हम बचा कर नहीं रख पा रहे हैं इंडिया अनहर्ड के लिए मैं सरुवत नक्वी